Good morning students, 5.2 को कंटिन्यू करने जा रहे हैं, जिसका क्वेश्चन नंबर थर्ड है divide two minus three iota by five minus four iota. इसको इसके साथ क्या करना है, डिवाइड। तो ये न्यूमरेटर है, ये क्या है, इसका डिनोमिनेटर है। जब भी डिनोमिनेटर के अंदर आइटा मिल जाए तो उसका आप रैशनलाइजेशन करोगे। तो 5 प्लस फोर आइटा से मल्टीप्लाई करोगे, 5 प्लस फोर आइटा से डिवाइड करोगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, ये क्या आ जाएगा 10 माइनस का 15 आइटा, और इसको इसके साथ करोगे प्लस का 8 आइटा माइनस का 12 आइटा स्क्वायर बाई, ये आ जाएगा a plus b into a minus b का फॉर्मूला लग जाएगा a square minus b square. ये आ जाएगा 10 माइनस का 15 iota plus 8 iota minus की जगह प्लस हो जाएगा और आइटा स्क्वायर खत्म हो जाएगा। ये क्या आ जाएगा 25 प्लस 16। तो ये क्या आ जाएगा, ये इन दोनों को एडजस्ट करेंगे तो ये 22 आ जाएगा और माइनस का 7 आइटा नीचे 41 आ गया, दोनों के नीचे अलग अलग लिखा जाएगा क्योंकि हमने कोई भी आंसर है ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में आंसर दिखाना होता है, साइन माइनस का भी हो सकता है। नेक्स्ट में आएगा फाइंड ए कॉम्प्लेक्स नंबर, कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर बताओ which when multiply with this, इस उस कॉम्प्लेक्स नंबर को इसके साथ मल्टीप्लाई करें gives three minus seven iota. आ कितना जाए थ्री माइनस सेवन आइटा। अपने को नहीं पता कि कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर, आप लेट कर लेते हैं, let required complex number a plus iota b. अब ए प्लस आइटा बी को अगर इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो टू प्लस फाइव आइटा को अगर ए प्लस आइटा बी के साथ मल्टीप्लाई करें तो वो हमें बता रहा है कि seven three minus seven iota आता है। कहते हैं बताओ वो कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू निकालनी है, इसको बाय में ले आओगे ए प्लस आइटा बी, ये आएगा three minus seven iota by क्या हो जाएगा टू प्लस फाइव आइटा। अभी भी मैंने आपको बताया कि डिनोमिनेटर के अंदर कभी भी हमारे पास आइटा नहीं होना चाहिए, है तो रैशनलाइजेशन कर दोगे two plus five iota, two minus five iota से मल्टीप्लाई करोगे, टू माइनस फाइव आइटा से डिवाइड करोगे ए प्लस आइटा बी, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे सिक्स माइनस का फोर्टीन आइटा, इसको इसके साथ करोगे माइनस का फिफ्टीन आइटा प्लस के क्या हो जाएगा थर्टी फाइव आइटा स्क्वायर, नीचे टू का स्क्वायर फोर और ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव आइटा स्क्वायर। वही फॉर्मूला लगाया आपने, तो a plus iota b is equal to six minus का फोर्टीन आइटा माइनस का फिफ्टीन आइटा माइनस के thirty five by four plus twenty five हो जाएगा।
A plus iota B is equal to ये कितना आ जाएगा माइनस के ट्वेंटी नाइन और ये कितना आ जाएगा माइनस का twenty nine iota by भी ट्वेंटी नाइन है, दोनों को अलग अलग लिख दिया जाएगा और कैंसिल भी हो जाएगा। तो ए प्लस आइटा बी किसके इक्वल आ गया minus one minus one iota, ये हमारा आंसर आ गया, यानी कि रिक्वायर्ड कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया। नेक्स्ट पार्ट की बात करें, अपने को दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ के अंदर, express the following complex number in the form A plus iota B. आपको ये कॉम्प्लेक्स नंबर दे रखा है, इसको ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में लिखना है, तो A plus iota B, A plus iota B three की जगह वन का रूट वन होता है, लेकिन नेगेटिव के कारण वन आइटा आएगा, ये टू माइनस वन आइटा आएगा। तो ये ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में भी नहीं आया, जैसे लास्ट क्वेश्चन आप सोल्व कर रहे थे वैसे ही सोल्व करेंगे। Three plus one iota by two minus one iota, bracket open bracket close into two plus one iota by two plus one iota, A plus iota B is equal to multiply करेंगे सिक्स प्लस टू आइटा, इसको इसके साथ करेंगे तो प्लस का थ्री आइटा प्लस का आइटा स्क्वायर हो जाएगा। मल्टीप्लाई किया हमने, ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, नीचे फॉर्मूला लगा दिया, A plus iota B six plus two iota plus three iota, iota square minus one होता है, फोर प्लस वन, ये हो जाएगा A plus iota B is equal to six minus one five, plus का क्या आ गया फाइव आइटा, बाई में क्या है फाइव, दोनों के नीचे अलग अलग। A plus iota B is equal to one plus one iota, ये आंसर आ गया। नेक्स्ट में क्या दे रखा है आपको भी, नेक्स्ट में है two plus three iota by three plus two iota, इसको भी ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में अपन ने कन्वर्ट करना है। ये आएगा two plus three iota by three plus two iota into three minus two iota by three minus two iota. अपन रैशनलाइजेशन कर रहे हैं, मल्टीप्लाई करेंगे six plus nine iota minus के फोर आइटा माइनस का सिक्स आइटा स्क्वायर बाय में nine minus four iota square, ये आएगा A plus iota B six plus nine iota minus का फोर आइटा प्लस का six by nine plus four हो जाएगा, क्योंकि आइटा स्क्वायर माइनस वन होता है। ये फोर है बेटा जी। A plus iota B is equal to six और सिक्स ट्वेल्व होते हैं, ये कितने आइटा आ जाएगा प्लस का फाइव आइटा आ जाएगा, बाय में थर्टीन, बाय में थर्टीन आप अलग अलग लिख देते हैं। आज का लास्ट पार्ट आपको दे रखा है वन प्लस आइटा का square by three minus iota, इसको भी ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में कन्वर्ट करना है।
A plus iota B ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B, हमने आइडेंटिटी लगाई है, three minus iota. A plus iota B is equal to one minus one plus का two iota by three minus iota, ये इससे कैंसल, बच क्या गया A plus iota B is equal to two iota by three minus iota. ये भी ए प्लस आइटा बी की फॉर्म में नहीं आया, two iota by three minus iota into three plus iota by three plus iota. A plus iota B is equal to multiply करेंगे क्या आ जाएगा ये सिक्स आइटा प्लस में क्या आ जाएगा टू आइटा स्क्वायर, नीचे आएगा A square minus B square. A plus iota B is equal to six iota minus two आ गया, नीचे कितना आ गया नाइन प्लस वन, ये आएगा ए प्लस आइटा बी, ऊपर लिखोगे माइनस टू प्लस का सिक्स आइटा बाई में टेन, दोनों के नीचे अलग अलग लिख देते हैं। तो ए प्लस आइटा बी ये आ जाएगा माइनस के वन बाई फाइव प्लस का थ्री बाई फाइव आइटा। तो आपने क्वेश्चन नंबर थर्ड और क्वेश्चन नंबर फोर्थ के मैक्सिमम पार्ट करने की कोशिश करनी है। कोई प्रॉब्लम आए तो पूछ सकते हो। Okay, thank you.